Hello everyone कैसे हैं आप में नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको धनवंतरी ब्रांट के देन डी सीरप के बारे में रिव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये सीरप आपकी बोड़ी को किस तरीके से फायदा देती है इसके benefit, side effect, uses, price और dose इन सबके बारे में आज अपन डेटेल में बात करेंगे डेटेल में इसका review करेंगे तो गईस धनवंतरी ब्रांट के बारे में तो आपने सुनाई होगा ज़्यादा कम होते हैं जिसके कारण लोग बाग बिना किसी confusion के इनके प्रोजक्टों को पर change कर लेते हैं ये गईस ना के बला आयरविदिक medicine बनाता है बलकि आयरविदिक beauty प्रोजक्टों का भी निर्मार करता है आदे से ज़्यादा मार्केट इसने अपने प्रोजक्टों से घेरा हुआ है काफी सस्ते affordable प्रोजक्ट बनाता है और लोग बाग इस ब्रांट से बहुत अच्छे से अव्ड़त भी है इससे पहले की कई वीडियो में मैंने आपको धनवंतरी ब्रांट के प्रोजक्टों का रिव्यू किया है तो चलिए गईज आज अपन इसी ब्रांट के डेंडी सीरप के बारे में बात कर लेते हैं यह जड़ी बूटियों से मिलकर वनाईगे का अरविदिक ओशिदी है अरविदिक दवा है जिसको धनवंतरी ब्रांट कारा मैनिफेक्चर किया गया है यह जड़ी मार्केट में आपको लिक्विट फर्म में मिलती है जिसका उपयोग आपके सरी की रोग पत्योदक चमता को बढ़ाने में किया जाता है गैज अगर आपकी सरीर की रोक पत्यों दक्षमता बहुती ज़्यादा कम है आप बोलेंगे कैसे पता लगेगा कि सरीर की रोक पत्यों दक्षमता हमारी कम है तो गैज अगर आप हर दो दिन में आपको जुखाम खांसी बुखार हो रहा है आपने दवाई ले ली फिर ठीक हो गए फिर से आप दो दिन बाद बीमार हो गए इसका मतलब गईज ये है आपके सरी की इम्मुनिटी बहुत ही ज़्यादा कम है तो आपके इम्मुनिटी ज़्यादा होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है उसके लिए आप देंटी सीरप का इस्तिमाल कर सकते हैं जो के आपके इम्मुनिटी बुश्टर की रूप में काम करती है और आपके सरी की इम्मुनिटी को बढ़ाने का काम करती है इसके अंदर गईज एंटी पैरेटिक गुड़ पाय जाते हैं जो के बुखार को ठीक करने में मदद करते हैं इसके अंदर जो इंग्रीडियन मिलाए जाते हैं सारे औसुदिय तत्त मिलाए जाते हैं सारे प्रक्रतिय तत्त मिलाए जाते हैं जो आपको किसी भी परकार का नुकसान नहीं पहुचाते हैं बलके आपके समस्याओं को दूर करते हैं, आपके सरीर की रुखपदो दक्छमता को बढ़ाते हैं पपीता के इसमें पत्ती प्रेजेंट होती है, गुड़चीप आया जाता है और भी इसमें कई परकार के इंग्रीडेंट मिलाए जाते हैं जो के आपके रुखपदो दक्छमता को बढ़ाते हैं, आपके बुखार हो, बुखार को ठीक करने में मदद करते हैं बहुती अच्छी आयरविदेक राममाड ओसुदी है जो के ज्वर खांसी कफ जैसी समस्या को दूर करने में मदद करता है इम्मुनिटी बूश्टर की रूप में ये काम में लाई जाती है इसको गैसे लेना किस तरीके से आप इसको दिन में दोवा ले सकते हैं या फिर आप डॉक्टर की सला से भी इसकी खुराकों निर्धारे कर सकते हैं गैस अगर आप पहले से किसी बीमारी से सफर कर रहे हैं या पहले से किसी दवा का इस्तिमाल कर रहे हैं तो इस उसुदी को लेने से पहले आप डॉक्टर की सला जरूर लें कि आप इसको ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं को हर किसी की बोड किस्तितिया लग लग йोती है मेडिकल इस्तित्या लग्लग वेखज को फाइदा देती यह तो किसी को नुकसान भी कर सकती है इसलिए डॉक्तर कि सला के वेदा किसी भी दवा का सेवन ना करें चाहे होूमपैतिक या फिर अलो पैति हालांकि ऐर्वेदिक दवाओं के साइड पैक बहुती जादा कम होते हैं लेकिन होते जरूर हैं इसलिए डॉक्टर की सला के वेरा किसी भी दवा का सेवन बिलकुल भी न करें आप बूलेंगे कि इसको हम कहां हैं तो आप इसे किसी भी आयर्वेदिक द॥े जाके खरीज सकते हैं या फिर आप और आप से असको खरीज सकते हैं क्योंकि ओर्लाइन यह आपको काफी अच्छी दिस्कॉर्ट में मिल जाती है। इसका प्रैस वाकई में अफोर्डेवाल है। आप इसली तरीके से प्रैस भी अफोर्ड कर सकते हैं। आप इसका साइड एफेक्ट भी हो सकता है। याद रखें डॉक्टर की सला के विना इसका सेवन ना करें। प्रैस वाकई में अफोर्डेवाल हैं तो आप इसका इस्तिमाल करें। आज की वीडियो में वस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक कीजिए, फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारे नहीने वीडियो के अपडेट मिलती रहें, नहीनी जानकानि जाननी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए हमेशा एबलिबल रहेंगे, आपकी सायता जरूर करेंगे, सो गईस चैनल को लाइक सस्क्राइब कर दीजिए और इस दवा का इस्तिमाल करें, जो के आपके समस्याओं को दूर करेगी, सरी की रूपतों दक्षमता को बढ़ाएगी, सो गईस धन्यबाद